अच्छा ये बताइए कि निषाद समाज का बड़ा नेता कौन, Hari Sahani या Mukesh Sahani?
सजमन बढ़िया या करेला बढ़िया, ये बात आप सजमन और करेला से पूछेंगे तो नहीं पता चलेगा कि केवल हर मंचों पर अपने निषाद का बात करूं और जहां से वास्तविक में उस समाज का उद्धार होगा वो जगह है सदन, तो सदन में हम बात नहीं उठावे और जनता के बीच जो है गोल गोल बात करे, क्या इसी बातों से, इन्हीं विषयों से समाज का कल्याण होगा क्या?
हाँ। अच्छा। हम्म। हाँ। हम्म। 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 नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, bihar bjp ने बड़ा निर्णय लिया है, mlc Hari Sahani को samrat chaudhary की कुर्सी मिल गई है। जी हाँ, बिल्कुल दुरुस्त सुन रहे हैं आप, bihar vidhan parsidhad के नेता प्रतिपक्ष बना दिए गए हैं Hari Sahani, जिसके बाद से बिहार में सियासत गर्मा गई है। देखिए, कहा तो ये भी जा रहा है कि Mukesh Sahani को मजा चखाने के लिए बीजेपी ने ये निर्णय लिया है। तो इन्हीं तमाम मौजुओं पर आज हमने Hari Sahani जी से चर्चा की है, तो जरा सुनिए उन्होंने क्या कुछ जवाब दिया है। तो देखिए, इस वक्त हमसे बातचीत करने के लिए यहाँ पर Hari Sahani जी मौजूद हैं। सबसे पहले तो खूब सारी बधाइयां आपको।
चलिए, धन्यवाद आपको भी
जी।
कि भारतीय जनता पार्टी के एक कार्यकर्ता जो अति पिछड़ा का बेटा है, जो मलाह का पूत है, मछली मारने वाला घर का पूत है, उसको ये जिम्मेवारी मिली तो आप यहाँ तक पहुँचे कि आपके माध्यम से लोगों का मुझे शुभकामना भी प्राप्त हो और मैं अपने विषय को भी समाज तक पहुँचा सकूँ, इसके लिए आप आए, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। जी। अच्छा, ये बताइए कि आपको samrat chaudhary जी की कुर्सी मिल गई है, यानी कि बड़ी जिम्मेदारी मिल गई है, कुछ सोचा है कि आगे क्या करना है?
बिल्कुल सोचा हूँ।
क्या कुछ कीजिएगा आगे बिहार के लिए, पार्टी के लिए और बिहार के लिए?
क्या करूँगा, पार्टी का विषय बाद में है, पहले है बिहार का विषय, पहले जनता का विषय।
अच्छा, पहले है जनता का विषय। अच्छा।
मेरी पार्टी जो है वो भी काम कर रही है केवल अपने प्रांत के, अपने देश के आम आवाम के लिए पहले, इसीलिए उनकी अपेक्षा पर खरा उतरूं, उसके लिए दृढ़ संकल्प है।
जी। बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
और परमात्मा से, पूरा परमात्मा से भी कामना करता हूँ कि हे महादेव,
ले लिया है दृढ़ संकल्प। अच्छा।
इस पद के सम्मान को बनाए रखने के लिए अपने प्रांत और अपने देश के समस्याओं के समाधान के लिए जितना शरीर में खून का बूंद बूंद, कतरा कतरा अपने प्रांत और अपने देश के लिए काम आवे, यह भाव मन में है।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
और अभी क्या है भाव, क्या आवश्यकता है?
अच्छा। जी। जी।
आवश्यकता एक ही है, आम लोगों को लग रहा है कि भाई जब लोगों से बात करते हैं कि भाई गुजरात बड़ा है, गुजरात सबल है या बिहार?
हम्म। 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 हम्म।
तो लोग कहते अरे क्या बात करते हैं, गुजरात गुजरात है, वो तो बहुत सबल है।
हम्म। अच्छा,
तो लोग ऐसा कहते भाई बिहार, तो लोगों के जो मन में है तो हम कहते हैं आखिर भाई गुजरात इतना सबल क्यों है?
मतलब बिहार से विश्वास उठ रहा है। अच्छा। हम्म।
तो फिर विषय उठकर आता है कि उस गुजरात में पिछले 27 वर्षों से केवल और केवल भाजपा की सरकार है और बिहार में जो दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है भाजपा, उसका आज तक स्वस्थ सरकार भाजपा की नहीं बनी है।
हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म।
अब लोगों के मन में अपेक्षा है कि जब भाजपा की सरकार बनेगी तो निश्चित ही रूप से बिहार का कायाकल्प होगा और बिहार का विकास होगा, तस्वीर बदलेगी।
हम्म। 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 और तस्वीर बदलेगी, तस्वीर बदलेगी।
वो इसलिए जैसे हमारे स्वामी रामदेव जी महाराज कहा करते हैं कि पैर से लेके सिर तक कोई भी बीमारी है उसका एक ही इलाज है, वो है योग।
जी। जी। अच्छा। जी जी जी।
और बिहार में क्या है, चाहे वो डाकाजानी हो, हत्या हो, बलात्कार हो, कार्यालय में पदाधिकारियों का बोलबाला हो, इस सारे विषयों, इस सारे रोगों का एक इलाज है।
हम्म। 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 हम्म।
इलाज क्या है कि बिहार में भाजपा की सरकार।
क्या है? बिहार में भाजपा की सरकार।
बस।
अच्छा, आपको मालूम है कि जब से आप बने हैं bihar vidhan parsidhad के नेता प्रतिपक्ष, तो चर्चाएं ये हो रही हैं कि बीजेपी ने mukesh sahani को मजा चखाने के लिए तुरुप का इक्का निकाल लिया है।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं, मजा चखाने के लिए नहीं, बस मुझे जो अपना
अच्छा, मतलब Hari Sahani अब मिल गए हैं, अब mukesh sahani की क्या जरूरत है?
नहीं, ऐसी बात नहीं, मैं ऐसी मैं, मैं इन विषयों पर भरोसा नहीं कर, हाँ ये इन विषयों पर भरोसा करता हूँ कि इस धरती पर, जिस धरती को मैंने बचपन से जाना हूँ कि शहीदों का धरती भारत, संत ऋषि मुनि महात्माओं का धरती भारत, जिन भावनाओं से हमारे पूर्वज ने ये दो धरोहर जो नाम दिए हैं, उपमा दिए हैं, उनको बचाने के लिए जिस हद तक जाना पड़ेगा उस हद तक जाऊंगा।
हाँ। हम्म। जी। हम्म। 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 तैयार हैं जाने के लिए। अच्छा, ये बताइए कि निषाद समाज का बड़ा नेता कौन, Hari Sahani या mukesh sahani?
ये हम कैसे बता दें?
आपको क्या लगता है?
अच्छा, अब बता, हम, हम बता रहे हैं, सजमन बढ़िया या करेला बढ़िया, ये बात आप सजमन और करेला से पूछेंगे तो नहीं पता चलेगा।
जी। हाँ। अच्छा। हम्म।
पता किससे चलेगा?
अच्छा, लगता क्या है किसके पास, किसके पास ज्यादा जनाधार है?
खाने वाले को। खा अरे बता रहा हूँ ना, खाने वाले से पता चलता है कि भैया किसका टेस्ट अच्छा है।
जी। अच्छा,
तो ये बात तो हमारे बिहार की जनता, मछुआ भाई बताएंगे कि केवल हर मंचों पर अपने निषाद का बात करूं और जहां से वास्तविक में उस समाज का उद्धार होगा वो जगह है सदन।
जनता बताएगी। जी। हाँ। हम्म। हम्म।
तो सदन में हम बात नहीं उठावे और जनता के बीच जो है गोल गोल बात करे, क्या इसी बातों से, इन्हीं विषयों से समाज का कल्याण होगा क्या?
हम्म। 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 बिल्कुल।
और मैं कहता नहीं हूँ, मैं तो कहता हूँ कि आप देख लीजिए मैं जितना दिन सदन में रहा अपने समाज के लिए क्या किया हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
बस इसी से पता चलेगा कि करेला बेहतर या कदुआ बेहतर।
इसी से पता चल जाएगा। करेला बेहतर कि कदुआ बेहतर। अच्छा ये बताइए कि कुछ महीने पहले आपने ही एक बात कही थी कि अगर एनडीए में Mukesh Sahani शामिल हो जाते हैं तो बड़ा फायदा होगा, लेकिन अब तो एनडीए में जरूरत नहीं है, अब तो Hari Sahani मिल ही गए हैं।
अरे हम ये नहीं, बड़ा फायदा नुकसान की बात मैं नहीं कहता हूँ, मैं ये कहता हूँ कि समंदर इसलिए बड़ा कहलाता है कि देश भर की सारी नदियां आके उसमें मिलती है, तब जाके समंदर का स्वरूप तैयार होता है।
हाँ। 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 जी।
वहाँ नदी का अस्तित्व नहीं होता है, वहाँ समंदर का अस्तित्व तैयार होता है।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी कहलाती है, वो इसलिए कि इसमें सारे समाज, सारे वर्गों का वहाँ समावेश है, वैसे लोगों का जो राष्ट्रवादी है।
हम्म। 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 जी। जी। अच्छा एक आखिरी सवाल है आपसे, देखिए 24 भी करीब है और 25 का चुनाव भी करीब है, ये बताइए कि आप कैसे मजबूत कीजिएगा बीजेपी को यहाँ?
<laughs> देखिए, हम अभी कुछ देर पहले बोले थे कि आप देखते हैं कि किसी साहू जी के भट्टी में ऊपर में कढ़ाई चढ़ा रहता है, आग जल रहा होता है, अब पंखा का हवा बगल से दिया जाता है, देखते हैं ना, तो आग तो जला हुआ है, तो आग जलाने के लिए पंखा नहीं लगा होता है, उस आग के लौ को और बढ़ाने के लिए वो जो है पंखा लगाया जाता है।
हाँ। हम्म। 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 जी जी। हम्म। हम्म। पंखा लगा होता है जी।
जनता में narendra modi जी के प्रति, अपने देश के प्रति सजगता बढ़ चुका है।
हम्म। हम्म हम्म।
उस इस लौ को, इस वेग को, इस गति को और अधिक तीव्रता प्रदान करने के लिए जनता के बीच जाऊंगा और भारतीय जनता पार्टी के प्रति और अपने अपने प्रधानमंत्री के विचारधाराओं से अपने समाज को, अति पिछड़ा के बेटा को, मछुआरे के बेटा को उससे जोड़ने का काम करूंगा।
हम्म। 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 मतलब इस लौ को और बुलंद कीजिएगा। जी। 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 हम्म। हम्म हम्म।
यही छोटा सा काम करूंगा मैं।
यही छोटा सा सपना है। देखिए क्या कुछ कह रहे थे Hari Sahani जी, आपने सुना है। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।